नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel spiritual sparkle में।
हम सभी के मन में वृंदावन जाने की इच्छा तो हमेशा ही रहती है। हम सभी के मन में बिहारी जी के दर्शन का भाव हमेशा उठता रहता है। पर क्या आपको ये पता है कि बिहारी जी के दर्शन करने के भी कुछ नियम हैं, वृंदावन जाने के भी कुछ तरीके हैं? जी हाँ, आपको शायद ना पता हो, लेकिन वृंदावन जाने के कुछ अपने तरीके हैं, बिहारी जी के दर्शन करने के कुछ नियम हैं। आज आपको मैं इस वीडियो में वृंदावन जाने के कुछ नियम, बिहारी जी के दर्शन करने के कुछ नियम बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। हम सभी जानते हैं कि बिहारी जी के जो दर्शन हैं वो बहुत ही मुश्किल से होते हैं और हम सभी लोग बिहारी जी के दर्शन करना चाहते हैं। कहते हैं कि जो एक बार बिहारी जी के दर्शन करने जाता है उसका बार-बार अंदर से इच्छा जागृत होती है दर्शन करने की, तो हम बार-बार बिहारी जी के दर्शन करने जाना चाहते हैं। पर क्या आपने कभी ये सोचा है कि बिहारी जी के दर्शन करने के लिए हमें किन नियमों का पालन करना चाहिए? तो आज मैं आपको एक-एक करके इन सारे नियमों को बताऊंगी जिन्हें करने से आप बिहारी जी के दर्शन बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं, आपको बहुत ही पुण्य की प्राप्त होगी। तो ये पांच नियम हैं जो मैं आपको बताऊंगी। तो पहला है कि जब हम वृंदावन जाते हैं तो हमें वृंदावन जाते ही सबसे पहले बस वृंदावन जाना है और बिहारी जी के दर्शन कर लेने हैं, ये नहीं करना है। सबसे पहले जब आप वृंदावन जाइए तो जो वृंदावन की रज है, मट्टी, सबसे पहले आप उसको प्रणाम करिए। आप उसको उठाकर अपने माथे से भी लगा सकते हैं। ये पहला नियम है वृंदावन जाने का। सबसे पहले आपको वहां पर जा करके उस रज को प्रणाम करना है। और क्यों करना है, अब आपके मन में ये क्वेश्चन उठा होगा। तो जो बिहारी जी थे वो वृंदावन में नंगे पैर ही विचरण किया करते थे, तो वो जो रज है वो उनको पैरों से छुई हुई है। तो सोचिए जिस धरती को कि में भगवान बिहारी जी के पैर पड़े हुए हैं, भगवान कृष्ण के पैर पड़े हुए हैं, वो कितनी पावन होगी धरती। तो सबसे पहले जब आप वृंदावन जाइए तो सबसे पहले आप रज को प्रणाम करिए। दूसरा है वहाँ के पेड़ पौधे, लता वगैरह को आप दर्शन करिए। कहते हैं कि वहाँ पे जो भी पेड़ पौधे हैं वो सब ऋषि मुनि हैं, जो भगवान के दर्शन करने जाते थे ऋषि मुनि, वो सारे भगवान से इतने प्रेम में बन जाते थे कि वो वहीं उन पेड़ों और वृक्षों के रूप में रह जाते थे। तो जब भी आप जाइए वृंदावन, पेड़ों को प्रणाम करिए, उनके गले लगिए और आपको बहुत ही अच्छा महसूस होगा, आपको एकदम शांति का अनुभव होगा। तीसरा है वहाँ के ब्रजवासी। जब भी आप वृंदावन जाइए आप वहाँ के ब्रजवासियों को प्रणाम करिए, उन्हें गले से लगाइए, उनसे राधे राधे बोलिए। आपको अपना इतना अपनत महसूस होगा जो आपको कहीं नहीं महसूस होगा। वो सारे आपको उसी तरीके से गले लगाएंगे जैसे एक भाई दूसरे भाई को लगाता है। तो आप जब इस बार वृंदावन जाइएगा तो ये करके देखिएगा, आपको खुद ही सम, एक अंतर समझ में आएगा कि जब कि आप पहले वृंदावन आए थे आपको कैसा फील हुआ था और आप इस बार वृंदावन आए हैं आपको कैसा फील हुआ है। चौथा है यमुना मैया। जब भी आप वृंदावन जाइए एक बार यमुना जी के पास जाकर उनको प्रणाम जरूर करिए, क्योंकि कहते हैं कि यमुना माँ ही वो पावन नदी हैं जिन्होंने भगवान के साथ अपना समय व्यतीत किया है, वो उनकी गति के साथ बही हैं। तो आप एक बार अगर वृंदावन जा रहे हैं तो आप यमुना नदी में जाइए, आचमन करिए, उनके जल को प्रणाम करिए, वहाँ पे कुछ देर शांति से बैठिए, आपको बहुत ही सुखद अनुभव प्राप्त होगा। चौथे हैं हमारे गोपेश्वर महादेव।
जब भी आप वृंदावन जाइए गोपेश्वर महादेव के मंदिर जरूर ही जाइएगा, क्योंकि कहते हैं कि गोपेश्वर महादेव भगवान महादेव का वो रूप है जो भगवान बिहारी से मिलने वृंदावन आए थे। जब एक बार भगवान बिहारी अपनी गोपियों के साथ लीला कर रहे थे, रास लीला कर रहे थे, तब ऊपर कैलाश में बैठकर शंकर भगवान ने उनकी लीला को देखकर उनके मन में भी उनके साथ लीला करने की एक भावना जागृत हुई। तब वो एक गोपी का रूप धारण करके रास लीला में आए, लेकिन भगवान बिहारी जी ने उन्हें पहचान लिया और उनके पहचानते ही जब वो वहां से जाने लगे तो बिहारी जी ने उन्हें प्रार्थना करके रोक लिया। तभी से महादेव वहां पर गोपी के रूप में बसे हुए हैं और वो उस मंदिर का नाम है गोपेश्वर महादेव। तो जब भी आप वृंदावन जाइएगा एक बार गोपेश्वर महादेव के मंदिर जरूर जाइएगा और एक बार आप उनके दर्शन करिएगा जरूर। इसके बाद आप अब जब सारी चीज़ों के दर्शन कर लेंगे तो आप खुद ही फील करेंगे कि आपने बांके बिहारी जी के दर्शन ही नहीं, आपने तो पूरा वृंदावन के दर्शन कर लिए हैं। इन सारी चीज़ों के दर्शन करके जब बिहारी जी के दर्शन करने जाएंगे तो बिहारी जी के दर्शन नहीं करेंगे, बिहारी जी आपको देखेंगे। तब आप अगर आप उनकी आंखों में देखिएगा तो आप उनके आंखों में वो प्रेम देख सकते हैं जो आपके लिए बिहारी जी की आंखों में दिखेगा। तो इस बार अगर आप वृंदावन जाइएगा तो आप एक बार ऐसा करके देखिए, देखिएगा ये जो नियम है जिनका पालन करके आप बिहारी जी के दर्शन करने जाएंगे, आपको एक अलग ही अनुभव होगा, आपको एक अलग ही प्रेम की अनुभूति होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। राधे राधे।